फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दियो। सब्सक्राइब बटन के बगल में बेल आइकन उसे प्रेस कर दिए तो जब जब मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा।
हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल crackover में स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपकी गाड़ी से Belt Noise आ रहा है तो उसको कैसे सही करना है और ये किन किन कारणों से ये जो बेल्ट का नॉइज़ है ये आता है, तो आज मैं पूरा बताने वाला हूँ। पहले मैं आपको गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ कि मेरी गाड़ी में किस तरह का Belt Noise आ रहा है।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि देख सकते हैं Belt Noise क्या हो रहा है, हल्का हल्का आ रहा है, बट मैं जब गाड़ी का हेडलाइट ऑन करूंगा और जब मैं हीटर प्लग दे दूंगा तो गाड़ी से ये साउंड बढ़ जा रहा है। मतलब जब अल्टरनेटर पे लोड बढ़ रहा है तब ये साउंड पूरा बढ़ जा रहा है। और बहुत लोग बोलते हैं कि भैया इस पे अल्टरनेटर बेल्ट चेंज कर दो, बार बार आप अल्टरनेटर बेल्ट चेंज करते हैं फिर भी ये प्रॉब्लम सही नहीं होता है। आज मैं इसका पूरा प्रॉपर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि क्या प्रॉब्लम होता है और ये साउंड क्यों आता है। अभी देखिए मैं गाड़ी का हेडलाइट ऑन कर देता हूँ तो हल्का सा साउंड बढ़ जाएगा, फिर मैं जैसे हीटर प्लग दूंगा तो साउंड और बढ़ जाएगा, और मैं जब आरपीएम हल्का सा गाड़ी का बढ़ाऊंगा तो ये साउंड है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मैंने अभी गाड़ी का हेडलाइट और हीटर प्लग दोनों चालू कर दिया है और देख सकते हैं साउंड पूरा बढ़ चुका है। मैं अभी हीटर बंद कर दे रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा देर हीटर नहीं चालू किया जाता। मैं इसका बताता हूँ सॉल्यूशन क्या है। तो फ्रेंड्स जैसा कि देख सकते हैं अभी गाड़ी का हेडलाइट पूरा ऑन है। आपको हाँ यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, देखिए इस साइड यहाँ पे आपको हल्का सा हेडलाइट दिख रहा होगा। देखिए गाड़ी का हेडलाइट मैंने चालू कर दिया है और अभी साउंड उतना नहीं है जितना हीटर प्लग पे आ रहा है। मतलब क्या हो रहा है, जब आ, जब अल्टरनेटर पे लोड पूरा बढ़ रहा है तब आपका ये जो चिक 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 का साउंड है ये भी बढ़ रहा है। तो इसका क्या प्रॉब्लम है मैं अभी आपको पूरा सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। पहले मुझे मैं गाड़ी बंद कर देता हूँ, उसके बाद मैं आपको एक बार समझा देता हूँ मैं क्या करने वाला हूँ।
तो फ्रेंड्स अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये जो चिक चिक की साउंड है ये कहाँ से आ रही है। तो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ कि ये प्रोसेस सिर्फ Tata Indigo में नहीं होगा। आपके पास कोई भी गाड़ी है, सफारी हो, Swift हो, आपके पास बुलेना हो, जो भी गाड़ी हो, पुरानी नई कोई भी गाड़ी हो, आपको इसी तरीके से चेक करना है कि कौन से बेल्ट से नॉइज़ आ रहा है। तो जैसे ये इंडिगो है तो इसमें तीन बेल्ट लगा हुआ है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये मेरा ऊपर का जो कैम शाफ्ट है इसका ये पुली है ये आपका फ्यूल पंप है, देख सकते हैं ये फ्यूल पंप है, ये फ्यूल पंप का पुली है, ठीक है। वो आपका एडजस्टर पुली है और नीचे में पंप का पुली है। और आप देख सकते हैं यहाँ नीचे में ये ये जो है ये आपका अल्टरनेटर का पुली है। ये जो आपको दिख रहा है ये अल्टरनेटर का पुली है, ये टेंशनर पुली है और वो बड़ा बेल्ट का आपका बड़ा वाला पुली है जो नीचे में आपका जो फ्लाईव्हील से कनेक्टेड है, मेन जो आपका क्रैंक शाफ्ट से जो कनेक्टेड है, ये वाला पुली आपका जो बड़ा वाला पुली दिख रहा है ये आपका क्रैंक शाफ्ट का पुली है, ठीक है। इसमें तीन बेल्ट है, इन तीनों बेल्ट को हम बारी बारी से चेक करेंगे कि कहाँ से नॉइज़ आ रहा है। एक्चुअली ये जो बड़ा बेल्ट है इससे नॉइज़ नहीं आता है जल्दी, और इससे नॉइज़ आने का ये भी रीज़न नहीं है क्योंकि इसमें दांत बने हुए हैं और इसमें दांत में जल्दी ख़राब नहीं होता है बेल्ट और इससे जल्दी नॉइज़ नहीं आता है। लेकिन अभी आप मतलब कि मैंने अभी आपको गाड़ी चालू करके दिखा दी है कि जब मैं हेडलाइट और आपका जो हीटर प्लग है उसको चालू कर देता हूँ तो नॉइज़ बढ़ जा रहा है। और एक्चुअली कोई कोई गाड़ियों में क्या होता है कि हम गाड़ी को नॉर्मली स्टार्ट भी करेंगे तब भी ये बेल्ट की नॉइज़ कंटिन्यूअस आती है। तो क्या होता है गाड़ी में अगर जो अल्टरनेटर है वो सही से चार्जिंग नहीं करता है ना बैटरी को, मतलब क्या होता है प्रॉपर करंट नहीं देता है बैटरी को चार्ज करने के लिए, या फिर आपने ज़्यादा एम्पियर का बैटरी लगा दिया, जैसे इंडिगो के लिए कंपनी पैंसठ ए एच की बैटरी देती है और अगर आपने पैंसठ से मतलब सत्तर तक डाल सकते हैं, सत्तर तक आवाज़ नहीं आता है, लेकिन आप जैसे पचहत्तर सत्तर के ऊपर जाएंगे, सत्तर ए एच से ऊपर की बैटरी पे जाएंगे तो अल्टरनेटर को ज़्यादा पावर लगता है बैटरी को चार्ज करने के लिए, तो अल्टरनेटर पे कंटिन्यूअस साउंड आती है। तो बैटरी तो हम जल्दी चेंज करते नहीं हैं। तो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि बेल्ट को हम कैसे चेक करेंगे। तो जैसा कि देख सकते हैं ये जो आपका बड़ा वाला बेल्ट है, ये बड़ा बेल्ट है, देख सकते हैं यहाँ से कितना ज़्यादा ये चमक रहा है, ठीक है। तो नीचे वाला जो बेल्ट देख सकते हैं वहाँ जो पुली है वो भी कितना ज़्यादा चमक रहा है, मतलब ये ज़्यादा इतना इसलिए चमक रहा है क्योंकि ये बेल्ट इस पर घिसता है और ये इसको पूरा स्मूथ कर दिया, मतलब क्या इसको पूरा प्लेन कर दिया है और ये इतना मतलब चिकना हो गया है, मतलब इतना ये जो पुली है इतना चिकना हो गया है कि इसमें से चिक चिक की आवाज़ आती है जब बेल्ट रगड़ता है। और ये बेल्ट क्या चीज़ का बना रहता है, ये बेल्ट रबड़ और आपका जो आपका नायलॉन का रहता है थ्रेड्स, उससे बना रहता है। तो फ्रेंड्स आपको और एक चीज़ मैं बताता हूँ, जब आप कोई भी रबड़ का पीस को टाइल्स पे रगड़ेंगे ऐसे करके तो उससे भी सेम इसी तरह की साउंड आती है। या फिर आप जो ग्लास होता है ग्लास पे भी अगर आप रबड़ को अच्छे से दबा के अगर खींचे पीछे की आगे पीछे करेंगे तो उससे भी चिक चिक की साउंड आती है। तो ये रीज़न है इससे चिक चिक का साउंड आने का। बेल्ट ख़राब नहीं होता है, बेल्ट का जो एजेस होता है ना वो ख़राब हो जाता है। तो मैं अभी आपको एक पुराना बेल्ट लेके दिखाता हूँ कि बेल्ट में मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ, आपको उससे अच्छा से समझ में आएगा। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं ये मेरा मेरी गाड़ी का पुराना बेल्ट है, ख़राब नहीं हुआ था बट मुझे चेंज कराना था क्योंकि बेल्ट का ज़्यादा दिन लाइफ नहीं होता, मतलब मैक्सिमम इसे हमें चालीस हज़ार किलोमीटर पर बेल्ट को चेंज कर देना चाहिए।
और तीन साल के अंदर इसको चेंज करना चाहिए। तीन साल से ज़्यादा रखेंगे तो बेल्ट टूटने का ख़तरा रहता है, तो इसको तीन साल या चालीस हज़ार किलोमीटर के मतलब में आपको इसको चेंज कर देना है। तो मैं आपको क्या बता रहा था, जो ये जो रबड़ है, देख सकते हैं ये जो रबड़ है, ये जो रबड़ है ये काफ़ी ज़्यादा चिकना हो जाता है। तो क्या होता है, नीचे का जो अल्टरनेटर पुली है ये इसको बेल्ट को दोनों साइड से ऐसे करके भी पकड़ के रखता है। देखिए जो अल्टरनेटर का पुली है उसको ऐसे करके पकड़ के रखता है, मतलब दोनों साइड से अल्टरनेटर का पुली उसको दबा के रखता है। तो क्या होता है, जब ये घूम के अल्टरनेटर की पुली में वापस से बैठता है ना, तो इतना स्पीड रहता है कि ये चिक चिक का साउंड इसके इस साइड और जो अल्टरनेटर का पुली है उस पर चिपकने के वजह से आता है। तो आपको मैं बता देता हूँ कि अल्टरनेटर पुली को कैसे चेक करना है कि आपका अल्टरनेटर पुली से ही साउंड आ रहा है या फिर कहीं और से साउंड आ रहा है। मतलब जो बेल्ट है उसको ऐसे करके पूरा पकड़ के रखा है चारों तरफ, ठीक है। तो क्या होता है, जब बेल्ट घूमता है तो उसको ऐसे करके दबा के रखता है, तो जब बेल्ट ऐसे ऐसे हल्का सा हल्का सा भी ऐसे ऐसे हिलता है ना, तो क्या होता है उस रगड़ के वजह से चिक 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 की साउंड आती है। और जब बेल्ट पे मतलब जो अल्टरनेटर का लोड हमेशा अगर आपने बड़ा बैटरी लगा दिया या फिर कुछ ऐसा अंदर पे लोड लगाया है जिस पे कि मतलब अल्टरनेटर पे ज़्यादा लोड आ रहा है, तब ये प्रॉब्लम आता है। या फिर अल्टरनेटर में जो ख़राबी रहती है, देखिए जो अल्टरनेटर होता है, अल्टरनेटर में जो उसका सर्किट है वो सर्किट सही से वर्क नहीं करेगा तो भी अल्टरनेटर पे ज़्यादा लोड आता है, तो ये चिक चिक की साउंड उससे भी आती है। तो मैं आपको ये आपको दिखाता हूँ कि ये चिक चिक की साउंड को कैसे चेक करना है। इसके लिए हमें पानी चाहिए होगा, हल्का सा एक ढक्कन सिर्फ पानी, मतलब एक ढक्कन कोई भी पानी, डिस्टिल वाटर यूज़ करेंगे ज़्यादा अच्छा रहेगा।
तो फ्रेंड्स मैंने एक ढक्कन पे पानी ले लिया है इतना सा, आप देख सकते हैं इतना सा पानी। आपको क्या करना है, देख सकते हैं कितना पानी है, देखिए एक ढक्कन पानी से ज़्यादा नहीं लेना है और इसको ध्यान से यहाँ यहाँ से आपको डालना है बेल्ट पे, हल्का हल्का करके आपको डालना है बेल्ट पे पानी। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं साउंड लगभग चला गया है, मतलब कि आपका जो बेल्ट है, बेल्ट जो पुली है, पुली दोनों साइड से बेल्ट को हल्का दबा रहा है और देख सकते हैं हल्का प्ले जो था, देख सकते हैं प्ले अभी भी है, लेकिन बेल्ट अभी वैसा रगड़ नहीं खा रहा है और हल्का हल्का साउंड अभी भी आ रहा है। लेकिन ये प्रॉब्लम डेफिनेटली जो पुली है, पुली सही से बेल्ट को मतलब ज़्यादा जोर से कहीं दबा रहा है कहीं नहीं दबा पा रहा है दोनों ओर से, इसलिए बेल्ट से चिक चिक की साउंड आ रही है। मैं अभी आपको गाड़ी बंद करके बताता हूँ कि आपको इसके बाद क्या करना है।
तो फ्रेंड्स आपको सबसे पहले जो पुली है उसको चेंज नहीं करवाना है, ठीक है। आपको पुली चेंज नहीं करवाना है, बेल्ट भी चेंज नहीं करना है। आपको सबसे पहले इस तरीके से बेल्ट को चेक करना है कि साउंड जाता है कि नहीं जाता है।
और, और एक बात मैं आपको बता दे रहा हूँ कि ये जो प्रॉब्लम आता है, देख सकते हैं ये जो बेल्ट वाला प्रॉब्लम है ये दो रीज़न से आता है। मेन आप लोग को सब बोलता होगा कि जो अल्टरनेटर का बेल्ट है उसको चेंज कर दो, आप उसको बार बार चेंज करवाते होंगे फिर भी साउंड नहीं जाता होगा। तो क्या प्रॉब्लम होता है, जब अल्टरनेटर पे ज़्यादा लोड आता है ना, तब आपका अल्टरनेटर से चिक चिक की साउंड आती है। जब आप हेडलाइट ऑन कर देंगे, जैसे कि मैंने गाड़ी में हेडलाइट ऑन हो गया और मैंने जब हीटर दिया तो ये चिक चिक की साउंड आती है। और जब गाड़ी गर्म हो जाता है तो भी ये कभी कभार चिक चिक की साउंड ख़त्म हो जाती है। और एक रीज़न रहता है कि गाड़ी जब आप जब गाड़ी में बड़ा बैटरी लगा देते हैं ना, जैसे इंडिगो में जैसे रिकमेंडेड पैंसठ एच का बैटरी रहता है, ठीक है, सिक्सटी फाइव एच का बैटरी रिकमेंडेड रहता है कंपनी के थ्रू। अगर आप पैंसठ एच से ऊपर की बैटरी लगा देते हैं, और ऐसे भी बैटरी जब गाड़ी में इंस्टॉल होके आती है तो दो साल तो चलता ही है, दो साल में अल्टरनेटर हल्का सा कमज़ोर हो जाता है। और उसके बाद जब आप बैटरी थोड़ा ज़्यादा पावर का बैटरी लगा देते हैं, मतलब सत्तर से ऊपर का, तो क्या होता है अल्टरनेटर को उसको चार्ज करने में ज़्यादा ताकत लगेगा, मतलब ज़्यादा उसको लोड पड़ेगा, तो ये आवाज़ कंटिन्यूअस आने लगती है कभी कभार। और कंटिन्यूअस भी आती है, मतलब कभी कभार क्या मतलब कंटिन्यूअस सुबह आती है और गाड़ी जब आपका हीट हो जाता होगा तो ये साउंड नहीं आता है। क्यों? क्योंकि हीट होने से ये क्या होता है, पुली भी हीट हो जाता है, बेल्ट भी हीट हो जाता है, तो क्या होता है रगड़ जो होता है ना, लेकिन बेल्ट हल्का फ्लेक्सिबल हो जाता है, तो उससे साउंड नहीं आता है उतना ज़्यादा। और और एक बात क्या होता है, जैसे आप कोई मतलब कि म्यूजिक म्यूजिक सिस्टम ज़्यादा लगा दिया है आपने, ज़्यादा मतलब एम्पियर का, या फिर आपका जो स्पीकर है वो ज़्यादा एम्पियर का है, या फिर आपका जो एसी में फॉल्ट आ रहा है, या फिर जो अल्टरनेटर का जो सर्किट होता है, जो अंदर का जो डायोड सर्किट होता है, जो मतलब कि जो रेक्टिफाई करके आपका बैटरी को चार्ज करता है, अगर वो भी ख़राब हो गया है तो भी अल्टरनेटर पर ज़्यादा लोड आएगा और जो चिक चिक की साउंड है वो भी आता है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, इस तरीके से बेल्ट को चेक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपनी गाड़ी का जो चार्जिंग है वो भी चेक करना है। अगर आपने बड़ा बैटरी लगा के देखा, आपने अगर बड़ा बैटरी गाड़ी में लगाया हुआ है तो एक बार गाड़ी को स्टार्ट करिए, उसके बाद बैटरी का जो नेगेटिव टर्मिनल होता है उसको निकाल दीजिए, ठीक है, नेगेटिव टर्मिनल निकाल देना है। उसके बाद आप इसको देखिए कि गाड़ी का जो जो चिक चिक का साउंड है वो जाता है कि नहीं जाता है। अगर उससे चला जाता है तो मतलब आपका बैटरी की वजह से अल्टरनेटर पे ज़्यादा लोड आ रहा है और अल्टरनेटर का वो साउंड आ रहा है। अगर उससे भी नहीं होता है तो आप पुली को सबसे पहले आप जाइए किसी मैकेनिक के पास में और बोलिए कि भैया पुली इसका चेंज करो, बेल्ट ख़राब नहीं है तो बेल्ट चेंज मत करवाइएगा। अगर बेल्ट चेंज करवाते हैं तो ओरिजिनल ही बेल्ट लगवाइएगा, क्योंकि जो बेल्ट होता है वो प्रॉपर साइज़ का नहीं मिलता है। कभी आपको हल्का सा भी अगर चौड़ा हुआ ना बेल्ट, हल्का सा भी अगर चौड़ा हुआ और हल्का सा भी मतलब जो पुली का जो साइज़ है उसमें बैठने का, जैसा कि देख दिखाया था मैंने आपको यहाँ पे, हल्का सा प्ले है, देख सकते हैं, हल्का सा गैप है यहाँ पे, देखिए हल्का सा जो गैप है ना, उसी गैप, वो गैप नहीं रहता है। जब आपका गाड़ी जब नया कंपनी के थ्रू आता है ना तो ये परफेक्ट रहता है एकदम। और जब भी आप देखते हो गाड़ी नई नहीं आती तब ये बेल्ट का नॉइज़ नहीं आता है। जब आप गाड़ी में बेल्ट चेंज करवा देते हैं तब ये बेल्ट का नॉइज़ आने लगता है दो तीन महीने के बाद, बेल्ट चेंज कराने के बाद। यही रीज़न है क्योंकि बेल्ट ओरिजिनल रहता है लेकिन जो होता है परफेक्ट नहीं रहता है। परफेक्शन का बात आता है यहाँ पे। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये मेरा एडजस्टर पुली का बेयरिंग था, इसमें हल्का सा प्ले था। ये जो प्ले होता है ना, ये हल्का सा जो प्ले आने की वजह से भी चिक चिक की साउंड आती है। तो आपको, आप अगर इसको नहीं चेंज करवाना चाहते तो इसका क्या उपाय है, देख सकते हैं ये जो ऊपर का जो है ना प्लास्टिक, और जब आप बेल्ट उत, बेल्ट उतरवाएंगे तो इस पर हल्का सा ऑयल, जो जो इंजन ऑयल होता है, इसको हल्का सा इंजन ऑयल इस पर डलवा दीजिए और आपका ये जो साउंड है पुली का, ये पुली का साउंड नहीं आएगा। और एक वीडियो मैं अभी अपलोड करूँगा जिसमें पंप का फॉल्ट की वजह से जो चिक चिक का साउंड है ना, वो सुबह सुबह आपका आता होगा गाड़ी में। जैसे आप गाड़ी स्टार्टिंग सुबह में स्टार्ट करते होंगे तो पंप की वजह से बहुत ज़्यादा चिक चिक का साउंड आता होगा, आप एक्सेलेटर देते होंगे तो गाड़ी बढ़ता नहीं होगा। वो प्रॉब्लम भी मैं अभी वीडियो में अपलोड करूँगा। और फ़िलहाल तो इस वीडियो में इतना ही था आपको कैसे चेक करना है। और बेल्ट मेनली अल्टरनेटर की वजह से आता है, या फिर आपका अल्टरनेटर का जो पुली है ना, यहाँ भी अगर मैं आपने पानी डाला और यहाँ से भी सही नहीं हो रहा तो पीछे का जो पुली है ना, दोनों में पानी डाल के देखिए, अगर शांत हो आवाज़ शांत हो जाता है तो यहाँ का पुली, ये बड़ा वाला भी पुली और पीछे वाला पुली, तीनों को आपको चेंज करना पड़ेगा। इसमें हल्का खर्चा तो लगेगा आपको, लेकिन ये चेंज करवा देंगे तो आपका ये जो ये जो परेशानी है ये कम से कम नहीं भी तो पाँच से पाँच क्या मैं बोलूँ साठ हज़ार तक तो फिर ये प्रॉब्लम नहीं देगा, क्योंकि साठ हज़ार चलते चलते फिर से वो पुली घिस जाती है, फिर से चिक चिक की साउंड आती है।
ये आप लोगों के लिए मैंने एक नया फेसबुक पे पेज क्रिएट किया है, तो उस पेज को आप जाके लाइक करिए, तो मैं उसमें हमेशा लेटेस्ट अपडेट डालता रहूँगा और उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। Thank you once again for watching my video. जय हिंद, जय भारत।